बिग बॉस के घर में टाइम गॉड बनने के बाद हो चुका है पहला टास्क और वो टास्क है राशन टास्क। आपको पता ही है कि राशन टास्क है और इसमें थोड़ा सा गोलमाल ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। और ईशा ईशा टाइम गॉड है तो आप सब समझ ही सकते हैं कि ईशा थोड़ा सा फेयर एंड फेयर सब खेलने वाली है। अब ऐसे में बिग बॉस ने चेयर लगा दी है और बिग बॉस गाना प्ले करेंगे, वो अपना ही गाना Bigg Boss Bigg Boss happy happy morning, हाँ यही वाला गाना वो लगा दिया है बिग बॉस ने गाना। और जैसे ही गाना रुकेगा सबको अपनी अपनी चेयर पे बैठ जाना है और जो शायद बच जाएगा वो एक कंटेनर उठाएगा और उसका मन करेगा तो वो कंटेनर को पास करेगा, नहीं मन करेगा तो वो कंटेनर अपने पास रख लेगा और जो कंटेनर वो अपने पास रखेगा वो सारा का सारा फूड उसका हो जाएगा, पर्सनल फूड हो जाएगा, वो सबके में नहीं जाएगा। तो इस तरीके का कुछ गेम बिग बॉस ने बनाया है। अब ऐसे में करण जाके अपनी चेयर पे बैठ जाता है, लेकिन ईशा करण को देख के तो भाई वैसे ही ईशा का तो आधा दिमाग उड़ जाता है कि भाई करण क्यों आ गया मेरे सामने, क्योंकि ईशा ने खुद भी कहा है कि भाई मेरे को बहुत प्रॉब्लम है इस बंदे से और वो क्लियरली हम सबको दिख भी रही है। अब ऐसे में ऐसे में ईशा का कहना है कि करण जो है वो आगे निकल गया था, वो अपनी चेयर के पास नहीं था, लेकिन करण का कहना है कि मैं इधर ही था और मैं बैठा हूँ और मैं उठूँगा नहीं तो मैं तुमको डिस्क्वालीफाई कर दूँगी। वो कहता है भैया तुम मेरे को डिस्क्वालीफाई कर दो, कुछ भी कर दो, ये गेम रद्द हो जाएगा, यानी कि जो ये राशन वाला टास्क है, लेकिन मैं अपनी जगह से उठने वाला नहीं हूँ। और ये करण ने बहुत क्लियर वॉइस में कहा और शिल्पा को भी बोला है उसने कि ये इसी के लिए आप किया था, इसी के लिए आपने ये वाला जो डिसीजन लिया था ईशा को संचालक बनाने का, सॉरी टाइम गार्ड टाइम गॉड बनाने का। और शिल्पा को भी अच्छा खासा सुनाता है और उसके बाद से ईशा कहती है कि आई वॉज फेयर, तो वो कहता है कि मैं भी यहाँ से हिलूंगा नहीं, तुम मुझे डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकती और मैं देखता हूँ कि अब कौन आ, मुझे यहाँ से उठाता है। तो मतलब ये वाले करण को देखना चाहते थे सभी लोग और फाइनली वो वाला करण सामने आ चुका है। अब एपिसोड देखने में मज़ा तो आएगा कि किस तरीके से ईशा करण के बीच में ये फाइट हो रही है और शिल्पा जी भी कहीं ना कहीं जाके ईशा को समझाती हैं कि ईशा अगर इस तरीके से गेम खेलने वाली हो तो भाई हम लोग भी गेम नहीं खे, नहीं खेलने वाले हैं। हालांकि शिल्पा तो बहुत जल्दी पलटी मारती है, लेकिन देखते हैं शिल्पा का यहाँ पे क्या टेक है।